हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग तीन न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, चाहे आप एंड्रॉयड यूज़र हो चाहे आप आईफोन यूज़र हो। आईफोन यूज़र हो तो थोड़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एंड्रॉयड यूज़र हो तो थोड़ी कम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बेसिकली जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, सीधा मैं पॉइंट पे आता हूँ, वो whatsapp के टर्म्स एंड कंडीशन अपडेट से रिलेटेड है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, फ़ोन पे अगर आपने पिछले कुछ दिनों में अपना whatsapp ओपन किया होगा और लेटेस्ट whatsapp जो है आपका वो अपडेटेड है, तो आपको ये एक privacy policy का डिस्क्लेमर ज़रूर आया होगा, एक फॉर्म आया होगा जिस पे सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है एग्री करने का। अगर आप इसको एग्री नहीं करते हो then you can not use your WhatsApp. WhatsApp अब से आप यूज़ नहीं कर पाएंगे अगर आप इस पर एग्री नहीं करते। ऑब्वियसली बात है, whatsapp कौन यूज़ करना नहीं चाहेगा। whatsapp ने हमको अपनी लत लगा दी है। whatsapp हमारा वो दोस्त है जिसने हमको फ्री में नशा बांटा है और उसके बाद हमारे जेब से पैसे निकाल कर हमको वो नशा जो है मजबूरन ख़रीदना पड़ रहा है, लेना पड़ रहा है। तो यहाँ पे ये जो टर्म्स एंड कंडीशन इन्होंने अपडेट किया है, ये बहुत ही ख़तरनाक टर्म्स एंड कंडीशन है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो सिंपली whatsapp.com पे जाइए और सबसे नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे अपने फ़ोन पे, पीसी पे, लैपटॉप पे, आईपैड पे, कहीं भी ओपन कर लीजिए, तो आपको वहाँ पे privacy policy update हुई है ऐसा लिखा होगा। उस पर क्लिक करेंगे आप उस लिंक पे, then you will be redirected to this page, जहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देखने मिलेगी। और की अपडेट्स पे अगर आप नज़र डालते हैं तो यहाँ पे डेटा कंप्लीटली किस तरीके से हैंडल आपका किया जाता है whatsapp के अंदर, जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर मैसेजिंग एप्लीकेशन है इंडिया के अंदर, उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन इन्होंने देके रखी है। अब आप में से मैक्सिमम लोग तो ये जानते ही होंगे कि Facebook जो है वो ही ओनर है whatsapp का। काफ़ी साल पहले उसने ख़रीद लिया था whatsapp को, और Facebook जो है प्राइवेसी की धज्जियाँ उड़ाने में number one social media website है और whatsapp उसका बच्चा है, तो वो भी आपकी प्राइवेसी की धज्जियां हंड्रेड परसेंट उड़ाएगा ही उड़ाएगा। अब यहाँ पे whatsapp की जो चैट है वो एंड टू एंड एनक्रिप्टेड है, जैसे पहले हुआ करती थी। अगर आपके फ़ोन पे किसी ने मैसेज सेंड किया है और थर्टी डेज तक आपने अपने फ़ोन को ओपन नहीं किया है, whatsapp ओपन नहीं किया है, तभी वो उनके सर्वर पे स्टोर रहेगा एनक्रिप्टेड फॉर्म में, और जब आप अपने फ़ोन को ऑन कर लेते हो उन थर्टी डेज के अंदर तो वो डिलीवर हो जाएगा। अगर नहीं ऑन करते हो तो वो वहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ पे है, इनकी जो privacy policy है इसके अंदर है। अभी आपका नाम, मोबाइल फ़ोन नंबर, आपकी इंटरेस्ट, आपके चैट, आप जो भी एक्टिविटी whatsapp के ऊपर करते हो, आपकी चैट मतलब एक्चुअल में जो आप चैट कर रहे हो किसी के साथ, किसी को I love you बोल रहे हो, किसी को I hate you बोल रहे हो, वो नहीं, बट ओवरऑल जो आपका इंटरेस्ट है, जो आपके ग्रुप्स है, जो ओवरऑल आप चैट करते हो, जो इंटरेस्ट आप whatsapp के ऊपर दिखा रहे हो अपना बाकी लोगों के साथ इंटरेक्ट करके, that will be shared completely with Facebook. अब Facebook का whatsapp भी है, Facebook का Instagram भी है, Facebook के दूसरे सोशल मीडिया वेबसाइट्स है, दूसरे प्रोडक्ट्स है, जहाँ पे हर जगह आपको बस ऐड को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। आपका जितना भी डेटा, जितनी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाएगी, वो सभी की मदद से आपको कंप्लीटली टारगेट किया जाएगा एडवर्टाइजमेंट्स के साथ। अब जब ये चीज़ की जाती है तो चलिए फिर भी हम मान लेते हैं कि इसमें हमारा कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है, ठीक है, एड्स बहुत इरिटेटिंग होते हैं और यहाँ पे जो है मैन्युअली कोई आपके बैठ के चैट नहीं रीड कर रहा है, कंप्लीटली एक एल्गोरिदम है, तो यहाँ पे आपकी प्राइवेसी पूरी तरह से जो है डिस्ट्रॉय तो नहीं हो रही है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि इन सब चीज़ों के अंदर डेटा ब्रीच होने के बहुत ज़्यादा हाई चांसेस होते हैं, क्योंकि whatsapp जो है सिर्फ एक मोड ऑफ कम्युनिकेशन नहीं रहा है। whatsapp के ऊपर लोग ट्रांजैक्शन भी कर रहे हैं, whatsapp के ऊपर बैंक के डिटेल्स भी सेंड किए जा रहे हैं, whatsapp के ऊपर यूपीआई पेमेंट का भी ऑप्शन आ चुका है और यूपीआई पेमेंट का ऑप्शन जो है बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ होती है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। आप में से हर कोई और मैं भी इसको डेली बेसिस पे यूज़ कर रहा हूँ, google pay के फॉर्म में, amazon pay के फॉर्म में। लेकिन अगर इसके अंदर से कोई भी डेटा ब्रीच होता है तो सोचिए आपका कंप्लीट बैंक अकाउंट, आपके सालों की मेहनत का पैसा जो है एक सेकेंड के अंदर साफ हो सकता है। और whatsapp पे जो आ चुका है ये एक और ख़तरनाक चीज़ इसमें ऐड हो चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या आप इससे बच सकते हैं या नहीं बच सकते। ना एंड्रॉयड यूज़र ना आईफोन यूज़र, कोई भी इससे बच नहीं सकता। ये दोनों के ऊपर एक बहुत बड़ा जोक कर दिया है Facebook ने और whatsapp ने। कभी भी आप इससे बच नहीं सकते क्योंकि इतनी लत लग चुकी है लोगों को अभी कि बैकफुट पे जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इसका तरीका एक ही है बचने का कि ऑल्टरनेट जो मैसेजिंग एप्लीकेशन है, अगर आप आईफोन यूज़र हो और सामने वाला भी आईफोन यूज़र है तो आई मैसेज का इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज टेलीग्राम जैसे जो एप्लीकेशन है उनका आप इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि अभी एटलीस्ट वो लोग ये सब काम नहीं कर रहे हैं। अब पहला जोक खत्म हो गया दोस्तों, दूसरे जोक पे आते हैं। दूसरा जोक है Facebook की तरफ से। Facebook जो है बहुत बड़ा कॉमेडियन है, तो यहाँ पे दूसरा जोक भी Facebook लेके आया है। Facebook बोलता है कि एप्पल की एंटी ट्रैकिंग जो पॉलिसी है उससे हमको अब कंप्लाई करना पड़ेगा, हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। बेसिकली क्या है एंटी ट्रैकिंग पॉलिसी, एप्पल ने iOS 14 के अंदर जो एड ट्रैकिंग होती है आपके स्मार्टफोन के जरिए से आपके ऊपर कंप्लीट आप पे नज़र रखी जाती है, उसको रोकने के फीचर्स, ज़बरदस्त फीचर्स iOS 14 के अंदर देके रखा है। इससे Facebook को बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई। एप्पल ने वो जो एड ट्रैकिंग को, एंटी एड ट्रैकिंग को इंप्लीमेंट करने वाली पॉलिसी है उसको थोड़ा डिले किया ताकि Facebook और जो दूसरे बिजनेसेस है जो एडवर्टाइजमेंट्स के ऊपर वर्क करते हैं, आपका डेटा लेते हैं और आपको उसके मुताबिक एडवर्टाइजमेंट सर्व करते हैं, उन लोगों को थोड़ा टाइम मिल जाए कि किस तरीके से वो लोगों को फंक्शन करना है। एप्पल ने Facebook को मौका दिया, हर किसी को मौका दिया, लेकिन Facebook जो है अपनी बात पे अड़ा रहा कि नहीं, हम इससे एग्री नहीं करेंगे, क्योंकि Facebook का पूरा जो बिजनेस है वो कंप्लीटली एडवर्टाइजमेंट्स के ऊपर ही है। लेकिन अभी Facebook बोलता है कि हमको कोई और ऑप्शन नहीं है, हमारे पास कोई और तरीका नहीं है, हमको एप्पल की जो ad tracking, anti ad tracking की जो पॉलिसी है, जो टर्म्स एंड कंडीशन है, उसके साथ कंप्लाई करना पड़ेगा। तो अब ये जोक हुआ कैसे, तो ये चीज़ के ऊपर आप नज़र डालते हो तो आपको लगेगा नहीं आईफोन यूजर्स तो सेफ हो गए, Facebook उनको ट्रैक नहीं कर सकता क्योंकि एप्पल ने अपनी एंटी एड ट्रैकिंग पॉलिसी लगा के रखा है, फीचर्स दे के रखा है iOS 14 के अंदर।
लेकिन क्योंकि whatsapp Facebook का है और हर आईफोन यूज़र इंडिया में तो एटलीस्ट whatsapp का इस्तेमाल करता है, तो Facebook ने जो है खाना यहाँ से खाने की जगह घुमाकर इस साइड से खा लिया है। अब आ जाते हैं दोस्तों तीसरे जोक पे। तीसरा जोक जो है वो एंड्रॉयड यूजर्स के ऊपर नहीं, आईफोन यूजर्स के ऊपर हुआ है। अब देखिए आईफोन यूजर्स जो है उनको किस तरीके से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है गूगल के जरिए से। देखिए यूट्यूब भी गूगल का प्लेटफॉर्म है, जीमेल हम यूज़ करते हैं, सारी चीज़ें हम यूज़ करते हैं और गूगल जो है हमारे ज़िंदगी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है, चाहे आप आईफोन यूज़र हो चाहे आप एंड्रॉयड यूज़र हो। अब गूगल यहाँ पे आईफोन यूज़र्स के साथ एक ज़बरदस्त जोक कर रहा है कि पिछले एक हफ्ते से एक भी एप्लीकेशन गूगल का जो है आपके फ़ोन में, चाहे जीमेल हो, यूट्यूब हो या कोई और एप्लीकेशन हो, उसको आपके आईफोन पे अपडेट पुश नहीं कर रहा है। अपडेट पुश क्यों नहीं कर रहा है ये आप सोच रहे होंगे, एंड्रॉइड यूजर्स को तो अपडेट आ रहे हैं, आईफोन यूजर्स को अपडेट क्यों नहीं आ रहे, हमने इतना पैसा दिया है। लेकिन गूगल अपडेट इसलिए पुश नहीं कर रहा है क्योंकि एप्पल ने iOS 14 के अंदर, खासतौर पे iOS 14.3 के अंदर एक नया फीचर लेके आया है, जहां पे हर एप्लीकेशन को iOS के ऐप स्टोर पे अगर रन करना है तो उसको वहां पे एप्पल की जो ऐप प्राइवेसी डिस्क्लोजर पॉलिसी है उसके साथ कंप्लाई करना पड़ेगा। यानी कि जो प्राइवेसी लेबल लेके रखा है एप्पल ने अपने iOS के ऐप स्टोर के अंदर, हर एप्लीकेशन के अंदर जब आप उसको ओपन करेंगे ऐप स्टोर में डाउनलोड करने के पहले ही आपको वहां पे सारी चीजें दिखाएगा कि ये एप्लीकेशन आपको किस तरीके से ट्रैक करेगा, डेटा आपका किस तरीके से यूज करेगा एडवर्टाइजमेंट सर्व करने के लिए। तो गूगल का भी मेन बिजनेस क्योंकि एडवर्टाइजमेंट्स का ही है, हमारे वीडियो के पहले भी एड्स आते हैं, हमारे वीडियो के बीच में भी एड्स आते हैं, हम भी एड से कमाते हैं, गूगल भी एड से कमाता है। तो यहाँ पे आपको एड सर्व करना भी है और ये चीज़ जो है अपना पिटारा खोल के दिखाना नहीं है, इसलिए गूगल ने सोचा है कि अभी हम iOS को अपडेट्स पुश ही नहीं करेंगे। बस यही वजह है कि आईफोन यूजर्स को गूगल के किसी भी एप्लीकेशन के अपडेट जो है वो नहीं आ रहे। तो बेसिकली ये जो वीडियो था इसका जोक जो है एंड्रॉयड यूजर्स पे भी है, आईफोन यूजर्स पे भी है। बड़ा जोक या छोटा जोक जो भी समझ लीजिए, दोनों के ऊपर ज़बरदस्त जोक होके रखा है। तो यहाँ पे बेसिकली दोस्तों हम लोग जो है एक कमोडिटी बन गए हैं जिसको जैसा चाहे ये कंपनीज इस्तेमाल कर रही है एडवर्टाइजमेंट सर्व करने के नाम पे। तो यही था दोस्तों आज का हमारा वीडियो, जहां पे मैंने आपको तीन जबरदस्त जोक बताए। आप आपको इसमें से कौन सा जोक सबसे ज्यादा अच्छा लगा है मुझे नीचे कमेंट में लिख के बताइए। और दूसरा चैनल जो है हमारा, उस पर मैंने पहले वीडियो जो है डाल रखी है, तो उसका वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके प्लीज चेक कीजिए और बताइए वो वीडियो आपको कैसी लगी और उस टाइप के और वीडियोस आप देखना चाहते हैं या फिर कुछ चेंज देखना चाहते हैं उस चैनल में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.